हेलो फ्रेंड्स, आज हम लड्डू गोपाल के लिए बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बनाएंगे, जिसको बनाने के लिए तीन पीस कपड़े की ज़रूरत पड़ती है और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस पाँच मिनट में बन के रेडी भी हो जाता है। तो ये मेरा पहला पीस है जिसकी चौड़ाई है पाँच इंच और उसकी लंबाई हम आपको मेज़र करके बता दें कि उसकी लंबाई है लगभग सत्ताईस इंच के अकॉर्डिंग है। जितने बड़े आपके लड्डू गोपाल हों उसके हिसाब से आप कपड़े की लंबाई चौड़ाई ले सकते हैं। तो एक मैंने जो ये बड़ा बड़ा वाला पीस लिया है उसको इस तरह से सीधे साइड में हमें इस तरह से फोल्ड करना है बीच से। तो हम इसको इस तरह से बीच से फोल्ड कर लेंगे और अच्छी तरह से इसको प्रेस कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मुड़ जाए, इसमें निशान पड़ जाए। तो फिर उसके बाद करना क्या है कि इसको साइड साइड में आपको अच्छी तरह से दिखा देते हैं कि साइड साइड में इसको इस तरह से इसमें सिलाई चला लेनी है और लंबाई में भी इसको सिलाई चला लेनी है। इसको एकदम से सिलाई चला के बंद कर लेना है ताकि इसके आगे जो हम फ्रिल इसमें बनाएं वो बहुत ही अच्छी से बन सकें। तो अभी करना क्या है कि साइड में इसमें इस तरह से सिलाई चलानी है, दोनों साइड में थोड़ा थोड़ा सा आधा आधा इंच लेके और बगल नीचे लंबाई में भी इसमें सिलाई चला देनी है। तो चलिए अभी हम इसमें सिलाई चला के आपको फिर से इसको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इस पे मैंने किनारी किनारी पर भी सिलाई चला ली है और उसको अच्छी तरह से खोल लिया है जहाँ पे मैंने साइड साइड में किनारे वो सिलाई चलाई थी। तो उसको इस तरह से अब इसमें हमें फ्रिल बनानी है। आप इसमें जितना ही छोटा छोटा फ्रिल बनाएंगी ये ड्रेस उतनी ही अच्छी सी बन के रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से हमें आगे की साइड इस तरह से चुन्नट देते जाना है। आप चाहे तो तुरंत ही चुन्नट दे के इस पर सिलाई से अगर आपको अगर दिक्कत होती है तो आप इस पर इस तरह से चुन्नट बनाते जाएँ, इसमें पिन पिन आप लगा सकते हैं। पिन से पहले आप इसको सिक्योर कर लें, फिर उसके बाद आप इसमें सिलाई चलाएँ। तो इसी तरह से पूरी प्लेट्स जो मेरे कपड़े हैं उस पर हमें इसी तरह से फ्रिल बना के इसमें अच्छी तरह से सिलाई चला लेनी है। जितनी ही छोटी फ्रिल रहेगी वो देखने में उतना ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो मैंने इतना फ्रिल आपको बना के दिखा दिया है। सेम इसी तरह से हम पूरे कपड़े में इसी तरह से ऊपर की साइड से फ्रिल इसमें बना लेंगे और इसमें हम इस तरह से सिलाई चला देंगे। तो चलिए अभी हम इसको फ्रिल बना के आपको दिखा देंगे। देखिए मैंने इसमें फ्रिल बना लिया तो कपड़ा देखिए कितना छोटा अभी हो गया है। देखिए इस तरह से ये बैक साइड था इसका, ये फ्रंट है। तो इसमें फ्रिल बनाने के बाद ये कपड़ा इतना सा हो गया है। इसमें छोटी छोटी मैंने फ्रिल बनाई। ये मेरा दूसरा कपड़ा है जिसकी चौड़ाई है ढाई इंच और उसकी लंबाई है दस इंच। तो ये दूसरा कपड़ा है। तो इसको भी हम अब इसके बाद इसको बनाएंगे इस तरह से। दूसरी साइड हमको उल्टी साइड मतलब इसको इस तरह से पलटना है और इसमें किनारे से इसमें सिलाई चला देनी है। फिर सिलाई चलाने के बाद करना क्या है कि इसको पलट देना है। जैसे हम डोरी वगैरह पलटते हैं पेचकस पे किसी भी मदद से, तो हम इसी तरह से सेम इसको किनारे इसका चलाएंगे और इसको हम पलट देंगे। तो फ्रेंड्स चलिए उसको हम दिखा देते हैं आपको कि मैंने इसको सिलाई चला के पलट लिया है। पलटना बहुत ही ज़्यादा आसान है, आप सभी को पता रहता है। फिर उसके बाद इस तरह से उसको हम डबल फोल्ड करेंगे, इसको हम डबल फोल्ड करेंगे और इसके सेंटर पे हम इसमें मार्क करेंगे। इसके सेंटर पे हम इस तरह से मार्क करेंगे और फिर उसके बाद हम जो नीचे वाली फ्रिल वाली ड्रेस है उस पर भी हम मार्क करेंगे। इसको हम अच्छी तरह से इसमें इस तरह से मार्क कर लेते हैं अच्छी तरह से। और ये जो नीचे का फ्रिल है उसमें भी हम इस तरह से उसको दोनों साइड में मिलाते हुए इसके सेंटर पे हम इस तरह से मार्क कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अभी हम इसको इसमें दो इंच इसमें मेज़र करेंगे इस तरह से, जहाँ से हमें इसमें सिलाई चलानी रहेगी। तो जहाँ पे ये दो इंच आ रहा है हमारा सेंटीमीटर रखने पर, वहीं पे हम इस तरह से इसमें मार्क कर लेंगे और उसके नीचे से हम इसको अच्छी तरह से इसमें सिलाई चला देंगे। इस तरह से इसमें भी सिलाई चला के इसको अच्छी तरह से लॉक कर लेना है। तो फ्रेंड्स इसके बाद देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से इस तरह से इसको लॉक कर लिया है और इसको हम इस तरह से सीधा कर लेते हैं। मैंने इसको इस तरह से सीधा कर लिया है पट्टी जो मैंने बनाई है। और फिर इसके बाद करना क्या है कि सेंटर जो मैंने निकाला था वहीं पे हमें इसको इसमें सिलना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसको मैंने सीधी साइड रखा है, इस तरह से उल्टी साइड मैंने इसको इस तरह से रखा है और इस कपड़े को हम रखेंगे सीधी साइड। तो हम इसमें देख लेते हैं कि हमारा बीच का जहाँ मैंने मार्क किया है वहाँ पे हम थोड़ा सा और डार्क कर लेंगे इसको मार्क करके। और सेम इस पट्टी का भी जो सेंटर है इसका वहाँ पे हम इसको इस तरह से मार्क कर लेंगे। मार्क करने के बाद करना क्या है कि इस तरह से हमें इस पट्टी को रखना है और इसमें इस तरह से सिलाई चला देनी है। हमें यहाँ पे थोड़ी मजबूत ही सिलाई चलानी है ताकि ये निकले नहीं। तो यहाँ पे हम अभी मैंने इस पे सिलाई चला ली है, दोनों को इसमें इस तरह से अटैच कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये अटैच हो चुका है। उसको अटैच करने के बाद मैंने एक पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई है सवा एक इंच और लंबाई है बारह इंच। तो उसको इस तरह से जो फ्रिल वाला पार्ट है उसको हम इस तरह से उल्टा रखेंगे और इसको भी हम इस तरह से उल्टा रखेंगे, इस पर हम सिलाई चला देंगे। पहले हम जैसे पट्टी लगाया जाता है उसी तरह से हम पट्टी लगाएंगे। ये कपड़ा मैंने थोड़ा बड़ा लिया है ताकि हम इसी में डोरी भी बना लें अलग अलग से हमें डोरी इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें एक बार सिलाई इस तरह से लगा ली है। अब इसको हम इस तरह से सीधी साइड पलटेंगे और वहाँ पे भी हम फोल्ड करके इसमें अच्छी तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो हमें इस तरह से इसको फोल्ड करना है बीच में और किनारी में हमें किस तरह से फोल्ड करना है हम बता देते हैं आपको कि इस तरह से दोनों साइड किनारी किनारी हमें हल्का हल्का सा पहले इस तरह से मोड़ना है और फिर उसके बाद हमें इसमें दोबारा से फोल्ड कर देना है। तो इसको इस तरह से फोल्ड करना है और फिर इसमें इस तरह से एक किनारे से दूसरे किनारे तक हमें इस तरह से फोल्ड करके इसमें सिलाई चला लेनी है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरह से इसको फोल्ड कर रही हूँ मैं। इसी तरह से सेम आपको इस तरह से फोल्ड करना है और इसमें फिर सिलाई चला देनी है। तो हम चलिए इसमें सिलाई चला के आपको दिखाते हैं कि ये देखिए आपकी हमने इसमें सिलाई भी चला ली है, ये किस तरह से एकदम से बन के रेडी हो चुका है। तो ये इसका आगे का पार्ट है, ये पीछे की साइड है इसका। ये देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। अगर आपके पास डबल कलर में हो कपड़े तो आप उसमें उससे भी इसको बना सकते हैं। ये देखने में काफ़ी ही खूबसूरत लगता है। अगर आपके पास इस तरह से प्रिंट में कपड़ा ना हो तो अगर सिंपल में है तो आप लैस वगैरह इसमें लगा के उसको और ही ज़्यादा सुंदर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें हम अभी लैस इसमें अटैच करेंगे ताकि ये देखने में ज़्यादा ही खूबसूरत लगे। आपके पास जिस भी कलर का लैस हो आप उस कलर का इसमें लैस लगा सकते हैं। तो मेरे पास सिल्वर कलर का इस तरह से लैस है तो हम इसमें नीचे की साइड लगाएंगे, हम लैस ऊपर की साइड इसमें नहीं लगाएंगे। आप चाहे तो इसमें ऊपर की साइड भी लैस लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि इस तरह से लैस को रखना है और इसमें एक सिलाई लगा देनी है। चलिए अभी हम इसमें लैस को अटैच करके आपको दिखा देते हैं कि मैंने किस तरह से इसमें लैस को अटैच किया। ये लैस लगने के बाद ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लगने लगा है। ये हमारे लड्डू गोपाल की बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बन के रेडी हो गई हो, जिसको मैंने बस पाँच मिनट बना के रेडी किया है। इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये बहुत ही कम कपड़ों में बन के रेडी भी हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि आप अगर चाहें तो इसमें गोल्डन कलर का भी लैस इसमें अटैच कर सकते हैं। आपको जिस तरह का अच्छा लगे आप वैसा इसमें चीज़ें अटैच कर सकते हैं। आप चाहें तो ये डोरी की जगह वेलक्रो का भी यूज कर सकते हैं कि मैं मैंने इसमें डोरी का ही यूज किया है इस तरह से, उसी पट्टी में मैंने डोरी भी बना ली है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि कितनी प्यारी सी ड्रेस बन के रेडी हुई है। तो मेरे पास कुछ पिक्चर्स हैं कान्हा जी की जो आपको दिखा देती हूँ। ये ड्रेस मैंने इनको पहनाई है, ये देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रही है ड्रेस। तो फ्रेंड्स अगर आप सभी को हमारी ये आज की वीडियो लड्डू गोपाल की ड्रेस की वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सभी हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और हमारे चैनल के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।